दोस्तों Realme UI 5.0 Android 14 user के लिए System Launcher का और एक नया अपडेट आ चुका है। दोस्तों ये जो System Launcher का अपडेट आया है इसके साथ आपको बहुत सारे न्यू फीचर्स देखने को मिलेगा और ये सभी Android 14 डिवाइस के लिए इंस्टॉल भी हो रहा है। मैं इस वीडियो में आपको लाइव इंस्टॉल करके दिखाऊंगा, उसके साथ साथ कौन सा कौन सा फीचर्स आया है वो भी इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, तो आप वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहिए। तो यार चलते हैं आज के इंटरेस्टिंग वीडियो के तरफ। दोस्तों सबसे पहले ये जो System Launcher है इसको आपको डाउनलोड करना होगा। इसके लिए सिंपली आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना होगा, वहाँ पे आपको ये जो System Launcher है इसका लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ से इसको डाउनलोड कर सकते हो। आपको कुछ इसी तरह एक System Launcher मिल जाएगा। दोस्तों ये जो System Launcher है वन प्लस का है। ऊपर में आप यहाँ पे देख सकते हो इसका वर्जन देख लीजिए 14.1.11 लेटेस्ट का है, वन प्लस डिवाइस के लिए है, लेकिन आप आपका रियलमी या फिर ओप्पो दोनों डिवाइस में आप इंस्टॉल कर सकते हो Android 14 यूजर डिवाइस में। तो मैं भी इसको इंस्टॉल कर लेता हूँ, मेरा डिवाइस में ऑलरेडी इंस्टॉल है, इसलिए दोस्तों यहाँ पे देख लीजिए अपडेट का ऑप्शन आ रहा है। मैंने दो तीन दिन से मैं इसको यूज कर रहा हूँ। फिलहाल यहाँ पे देखिए मैं अपडेट ऑप्शन में क्लिक किया, यहाँ पे थोड़ा सा गाइस यहाँ पे वेट कर लेते हैं, डिवाइस में बहुत ही आसानी से इंस्टॉल भी हो जाएगा। फिलहाल यहाँ पे देख सकते हो ऐप इंस्टॉल यहाँ पे सक्सेसफुल हो चुका है, डन का भी ऑप्शन आ रहा है। तो ये System Launcher इधर से इंस्टॉल हो चुका है मेरा डिवाइस में भी, और उसके बाद आप इसका वर्जन भी चेकआउट कर सकते हो। सिंपली मैं सेटिंग में गया, यहाँ पे ऐप ऑप्शन में क्या है, ऐप मैनेजमेंट, यहाँ पे आपको थ्री डॉट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, यहाँ पे क्लिक करना है, शो सिस्टम में जाना होगा। यहाँ पे देखिए मैं यहाँ पे System Launcher सर्च कर लेता हूँ। सिंपली आप यहाँ पे देख सकते हो इसका वर्जन देख लीजिए 14.1.11, वो मेरा डिवाइस में इंस्टॉल है। अगर आपका डिवाइस में System Launcher इंस्टॉल करने के बाद कुछ भी अगर प्रॉब्लम होता है तो आप कुछ ऐसे ही System Launcher को ऐप इन्फो में आ जाना, यहाँ पे आपको थ्री डॉट का ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ पे क्लिक कर देना, अनइंस्टॉल अपडेट का ऑप्शन मिल जाएगा, आप अनइंस्टॉल अपडेट कर देना, System Launcher का पुराना वर्जन आपका डिवाइस में आ जाएगा। तो दोस्तों अभी जान लेते हैं System Launcher अपडेट के बाद आपको कौन सा कौन सा न्यू फीचर्स देखने को मिल जाएगा। दोस्तों जो सबसे पहला फीचर्स देखने को मिलेगा वो है फॉन्ट में। आप फिलहाल यहाँ पे देख सकते हो फॉन्ट थोड़ा सा इधर बोल्ड हो चुका है। अब नोटिफिकेशन बार भी, भी देख सकते हो, नोटिफिकेशन बार का जो फॉन्ट है थोड़ा सा आपको ज्यादा बोल्ड देखने को मिल जाएगा। ऊपर में आप देख लीजिए वाईफाई या फिर मोबाइल नेटवर्क या फिर जो चार्जिंग का जो साइन है वहां पे भी आप देख लीजिए थोड़ा सा आपको ज्यादा ब्लैक देखने को मिल रहा है, थोड़ा सा बोल्ड हो चुका है। ये आपको पहला चेंज देखने को मिलेगा। दोस्तों जो दूसरा यहाँ पे सेकंड चेंज देखने को मिलेगा वो है डुअल ऐप में। आप फिलहाल यहाँ पे देख लीजिए मेरा डिवाइस में बहुत सारे डुअल ऐप यहाँ पे क्रिएट है, सभी का जो साइन है यहाँ पे चेंज हो चुका है। आप देख लीजिए वो डुअल ऐप का जो साइन है यहाँ पे जो अमेज़न एप्लीकेशन है उसका ही डुअल ऐप जो क्लोन ऐप है मैंने क्रिएट किया, उसका साइन यहाँ पे देख सकते हो, थोड़ा सा आपको अलग जरूर देखने को मिल जाएगा। System Launcher को अपडेट करने के बाद इसका आइकॉन में आपको चेंज देखने को मिल जाएगा डुअल ऐप में। दोस्तों चलते हैं नेक्स्ट फीचर्स की तरफ, जो आपको देखने को मिलेगा इनलार्ज फोल्डर के अंदर। आप फिलहाल यहाँ पे देख लीजिए मेरा डिवाइस में एक इनलार्ज फोल्डर यहाँ पे सिलेक्ट है। देखिए दोस्तों पहले जब System Launcher को अगर आप अपडेट नहीं करते हो तो यहाँ पे देख लीजिए जो एप्लीकेशन है फोल्डर के अंदर सभी एप्लीकेशन यहाँ पे रो वाइज सिक्स एप्लीकेशन देखने को मिलता था, लेकिन System Launcher को अपडेट करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो इधर कॉर्नर में आपको फोर एप्लीकेशन एक साथ में देखने को मिल जाएगा। फिलहाल यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे क्लिक करने के बाद सभी एप्लीकेशन यहाँ पे ओपन हो रहा है और जस्ट आप ऊपर से ही सभी एप्लीकेशन को एक्सेस कर सकते हो। जो भी एप्लीकेशन आप ओपन करना चाहते हो सिंपली उसी एप्लीकेशन के ऊपर क्लिक कर देना। देखिए वो एप्लीकेशन यहाँ पे ओपन हो रहा है। तो ये आपको सिस्टम लॉन्चर अपडेट के बाद फीचर्स देखने को मिलेगा। शायद आपको फीचर्स पसंद आया होगा। फीचर्स अगर पसंद है आप जरूर नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना। दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट फीचर्स की तरफ, जो आपको देखने को मिलेगा मिनी विंडो या फिर फ्लोटिंग विंडो के अंदर। सिंपली देखिए मेरा डिवाइस में मैं एक मिनी विंडो को ओपन किया, यहाँ पे आप देख सकते हो मिनी विंडो ओपन हो चुका है। पहले दोस्तों इसको स्मॉल या फिर बिग करने के लिए आपको कॉर्नर से आपको स्वाइप करना पड़ता था, कुछ इसी तरह देखिए। लेकिन अभी सिस्टम लॉन्चर अपडेट करने के बाद आप इसको सिंपली मिडिल से भी छोटा या फिर बड़ा कर सकते हो। देखिए कुछ इसी तरह इसको छोटा या फिर बड़ा कर सकते हो। उसके साथ साथ इसका नेम भी यहाँ पे आ रहा है। देखिए मैं यहाँ पे मिनी किया, ऊपर में देखिए यहाँ पे मिनी नाम लिखा आ रहा है। जस्ट मैं इसको बिग किया, यहाँ पे देखिए स्टैंडर्ड नेम यहाँ पे आ रहा है। तो ये आपको चेंज देखने को मिलेगा नेम के साथ साथ आप मिडिल में भी इसको छोटा या फिर बड़ा कर सकते हो। दोस्तों उसके साथ साथ इसको रिमूव करने के लिए सिंपली आपको कॉर्नर से यहाँ पे इसको क्रॉस करना पड़ता था, लेकिन सिस्टम लॉन्चर को अपडेट करने के बाद इसको रिमूव करने के लिए सिंपली इसमें आपको ऊपर की तरफ ड्रैग करना है। देखिए ये यहाँ पे ऐसे ही रिमूव हो रहा है। तो ये भी फीचर्स आपको सिस्टम लॉन्चर अपडेट करने के बाद मिल रहा है सभी रियलमी या फिर ओप्पो डिवाइस में। उसके साथ साथ दोस्तों इसका जो एनिमेशन है ऐप ओपनिंग या फिर क्लोजिंग का, वो भी आपको थोड़ा सा अट्रैक्टिव देखने को मिल जाएगा। फिलहाल यहाँ पे देख सकते हो मैं सेटिंग को ओपन किया, इसका एनिमेशन भी आप देख सकते हो, थोड़ा सा आपको बेहतरीन देखने को मिल जाएगा। देख लीजिए थोड़ा सा स्मूथ हो चुका है, उसके साथ साथ एनिमेशन फर्स्ट भी हो चुका है। आप और भी देख सकते हो इसका एनिमेशन का जो लुक है आप यहाँ पे देख सकते हो, थोड़ा सा यहाँ पे स्मूथ हो चुका है। बहुत सारे यूजर कहता है जो सिस्टम लॉन्चर को अपडेट करने के बाद भी उस, उसका ऐप एनिमेशन नहीं आता है। तो इसके लिए आप एक काम कर सकते हो, सिंपली आपका डिवाइस में आपको होम स्क्रीन में पिंच करना है, सेटिंग नीचे की तरफ आपको मोर ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ पे जाना होगा। नीचे में देखिए आपको ऐप एनिमेशन स्पीड का एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो अगर आपका डिवाइस में एनिमेशन नहीं आ रहा है तो ये जो ऑप्शन है ना फर्स्ट में सिलेक्ट रहेगा। अगर आप फर्स्ट में इसको सिलेक्ट करते हो ना तो आपका डिवाइस में ऐप ओपनिंग क्लोजिंग का एनिमेशन देखने को नहीं मिलेगा। सिंपली आप इसको मीडियम में सिलेक्ट कर देना, फिर ऐप ओपनिंग और क्लोजिंग में आपको एनिमेशन देखने को मिलेगा। तो अगर आपका डिवाइस में एनिमेशन नहीं आ रहा है तो आप इस ट्रिक को एक बार अप्लाई करके देख लीजिए। तो दोस्तों ये रहा सिस्टम लॉन्चर को अपडेट करने के बाद कुछ चेंज, कुछ न्यू फीचर्स। शायद आपको वीडियो पसंद आया होगा तो आप एक बार सिस्टम लॉन्चर को जरूर ट्राई कर देना। और इसको डाउनलोड करने के लिए आपको वीडियो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना होगा, किसी भी पासवर्ड नहीं लगा हुआ है, आप जाओ इसको सिंपली डाउनलोड कर सकते हो। तो दोस्तों आज का वीडियो इतना ही था, शायद आपको वीडियो पसंद है। वीडियो पसंद है वीडियो को छोटा सा लाइक जरूर कर देना, चैनल को भी सब्सक्राइब करके रखना। एंड्रॉइड 14 एंड्रॉइड 15 के रिगार्डिंग जो भी न्यू न्यू फीचर्स आ रहा है, Realme UI 6.0 के रिगार्डिंग सभी फीचर्स के रिगार्डिंग वीडियो आपको इसी चैनल में मिलेगा। तो जाओ यार फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लो, नोटिफिकेशन बेल को भी ऑल में प्रेस कर देना। मैं जैसे ही कोई वीडियो अपलोड करता हूँ आपके पास फटाक से तुरंत नोटिफिकेशन चला जाएगा। तो यार मिलते रखना इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक टाटा गुड बाय, जय हिंद।